तो अमेज़न की ग्रेट इंडियन फेस्टिवल में iPhone 13 का प्राइस पॉइंट रिवील कर दिया गया है थर्टी नाइन ट्रिपल नाइन। लेकिन ये प्राइस पॉइंट आपको सारे Card offers लगाकर देखने को मिलती है। तो बिना Card offers के और एक्सचेंज बोनस के iPhone 13 का क्या प्राइस पॉइंट रहेगा, एडिशनल डिस्काउंट आपको मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, COD या फिर ईएमआई के लिए क्या कंडीशन रहेगी, डेबिट कार्ड के ऊपर और क्रेडिट कार्ड के ऊपर मैक्सिमम डिस्काउंट कितना मिलेगा, सारी चीज़ें डिटेल में बताऊंगा। इसी बात पर वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो जैसा कि मैंने शुरुआत से बोला था कि iPhone 13 का जो प्राइस पॉइंट होगा वो आपको पैंतालीस हज़ार से नीचे देखने को मिलेगा। तो फाइनल इफेक्टिव प्राइस है थर्टी नाइन ट्रिपल नाइन। अगर हम इसका बाइफिकेशन चेक करें तो अभी यहाँ पर जो डील प्राइस आया है वो है फोर्टी फाइव ट्रिपल नाइन। इसके अलावा अगर Card offers की बात करें तो पच्चीस सौ रुपये का डिस्काउंट आपको अलग से देखने को मिलेगा। इसके अलावा तीन हज़ार पाँच सौ रुपये का एक्सचेंज बोनस मिलेगा और फिर जाकर आप इसको फोर्टी थाउजेंड के करीब परचेज कर सकते हो। अब यहाँ पे एसबीआई का कार्ड यूज हुआ है तो नाइन्टी परसेंट लोगों के पास ये कार्ड मिल जाता है। मैं डेबिट कार्ड की बात कर रहा हूँ। तो ये जो पच्चीस सौ रुपये का डिस्काउंट है ना, ये आपको सिर्फ क्रेडिट कार्ड के साथ में देखने को मिलेगा। तो डेबिट कार्ड के ऊपर आपको कितना डिस्काउंट देखने को मिलेगा, तो मैंने इसके लिए काफी ज्यादा रिसर्च किया और इनका जो एफएक्यू पेज है यहाँ पर जाकर डिटेल देखोगे तो एकदम साफ मेंशन किया है कि ये जो डिस्काउंट है ये आपको क्रेडिट कार्ड पर मिलेगा, डेबिट कार्ड पर नहीं मिलेगा। पर जैसा कि सेल में आ चुका है कि टेन परसेंट का एसबीआई कार्ड का डिस्काउंट आपको मिलेगा, चाहे डेबिट कार्ड हो या फिर क्रेडिट कार्ड हो। लेकिन जो डेबिट कार्ड होता है उसके ऊपर ये कैपिंग लगा कर रखते हैं, तो मैक्सिमम डिस्काउंट हम हज़ार रुपये मान के चले वो आपको मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पर आपको एडिशनल पाँच सौ रुपये का डिस्काउंट और मिलेगा अगर आप तीस हज़ार से ऊपर की शॉपिंग करते हो। तो यहाँ पर मैक्सिमम डिस्काउंट पंद्रह सौ रुपये हो गया। तो एसबीआई का डेबिट कार्ड अगर आपके पास है तो भी आप जो है पंद्रह सौ रुपये का डिस्काउंट तो ले ही सकते हो। और उसके बाद जो फाइनल प्राइस पॉइंट है वो आपको मिलेगा लगभग पैंतालीस साढ़े पैंतालीस हज़ार के आसपास। मेरे अकॉर्डिंग तो देखो ये भी एक काफ़ी अच्छा प्राइस पॉइंट है क्योंकि डेबिट कार्ड जो है ऑलमोस्ट सबके पास मिल जाता है। लेकिन आप लोगों के लिए एक गुड न्यूज़ और है, अगर आप अपना पुराना फ़ोन देकर नया iPhone 13 लेने का सोच रहे थे तो आपको अलग से थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का एक्सचेंज बोनस भी मिलेगा। मान लीजिए मेरे पास ये फ़ोन है, ये दस हज़ार रुपये का फ़ोन है, तो अगर मैं इसको एक्सचेंज में अप्लाई करता हूँ तो मुझे यहाँ पर तेरह हज़ार पाँच सौ इसका जो एक्सचेंज वैल्यू मिलेगा। एक चीज़ यहाँ पर और अच्छी है कि इनका जो एक्सचेंज पॉलिसी है वो Flipkart के मुकाबले काफ़ी सही है, तो एक्सचेंज में भी आपको इतना ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगा। अब कुछ लोगों को ये जानना है कि क्या iPhone 13 के ऊपर आपको कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन मिलेगा, तो नहीं, आपको कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन यहाँ पर इस बार देखने को नहीं मिलेगा। आपको आईफोन के केस में तो देखो प्रीपेड पेमेंट ही करना पड़ेगा। बात करते हैं ईएमआई ऑप्शन की, तो देखो डेबिट कार्ड के ऊपर कोई ईएमआई ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ अगर आप क्रेडिट कार्ड पर करना चाहते हो तो वहां पर आपको ऑप्शन भी मिलेगा, प्लस पाँच सौ रुपये का एडिशनल ईएमआई डिस्काउंट भी आपको मिलेगा। अब ये जो नो कॉस्ट ईएमआई का ऑप्शन है वो भी आपको मिलेगा, जो मैक्सिमम देखो सिक्स मंथ तक तो जाएगा। तो सारे ऑफर्स लगा के आप उनतालीस हजार पाँच सौ में iPhone 13 को खरीद सकते हो। एक चीज आपको ध्यान में रखनी है कि ये जो प्राइस पॉइंट है शुरुआत के कुछ घंटों में ही रहेगा, हो सकता है आगे चलकर इसका जो प्राइस पॉइंट है वो आपको तीन से चार हजार रुपये बढ़ता हुआ देखने को मिल जाए, तो कोशिश करना है कि शुरुआत के अंदर ही परचेज कर लो। अब इस बार प्राइस पॉइंट के अंदर इन्होंने जो एक्सचेंज बोनस का ऑफर दिया है ये बेसिकली इसी बार से एप्लीकेबल हुआ है और कुल मिला के इन्होंने थोड़ा सा ट्रिकी किया है प्राइस पॉइंट को, क्योंकि ये जो एक्सचेंज वाला ऑफर होता है ना ये सबके लिए एप्लीकेबल नहीं होता। कुछ लोग एक्सचेंज करते हैं, कुछ लोग नहीं करते, तो हम इसको एक फिक्स और फ्लैट डिस्काउंट तो नहीं मान सकते। और ये सिर्फ अमेज़न नहीं कर रहा, Flipkart भी ऐसा करेगा। क्या पता आपको iPhone 14 जो कि फिफ्टी थाउजेंड के अंदर देखने को मिलेगा वहां पर भी ऐसा कुछ देखने को मिले।
तो वो चीज़ तो जब प्राइस पॉइंट रिवील होगा तब मैं आपको अपडेट कर दूंगा। अभी सेल आठ अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएगा। प्राइम मेंबर्स हो तो सात अक्टूबर से एक्सेस कर सकते हो, तो जल्दी से प्राइम मेंबरशिप का जुगाड़ कर लो। अगर आपके पास नहीं है तो मैं तो बोलूँगा कि आप परचेज कर लो एक महीने के लिए, अगले महीने बंद करवा देना। बाकी अगर ट्रायल ऑफर मिल रहा है तो फिर आपका काम फ्री में हो जाएगा। तो iPhone 13 के प्राइस पॉइंट को लेकर फिलहाल के लिए इस वीडियो के अंदर बस यही था। अगर आपके कोई भी सवाल है, कोई क्वेश्चन रह गया है तो फिर आप मुझे नीचे कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मैं मिलता हूँ मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।